हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर। आप सभी को नमस्कार। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं लगभग 30 सवालों के बारे में और ये आपके जो 30 क्वेश्चंस हैं उनमें से आपको 22 से लेकर के 25 सवाल, जी हाँ 22 टू 25 क्वेश्चंस आपको सही करने हैं। आपका स्टैंडर्ड यूपी टेट और जब आप बात करते हो शिक्षक भर्ती को लेकर के, खासकर शिक्षक भर्ती वाले यूपी टेट सी टेट वाले सभी पढ़ सकते हो, क्योंकि जो सिलेबस है आपका हिंदी का हिंदी का वो सभी में सेम आपको देखने को मिलेगा अगर आप शिक्षा शास्त्र वाले पोर्शन को छोड़ देते हो तो। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला सवाल आपका इसमें लिखा हुआ है कि अष्टछाप के कवि इनमें से कौन से नहीं है। नाभादास, कृष्णदास का नाम लिखा है, परमानंद परमानंद दास का नाम लिखा है और नंददास का। आप लोगों को मैं बता दूं, जब आप थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन की बात करते हो आपने अपना आंसर दे दिया होगा। यहाँ पर जो अष्ट छाप कवियों की बात जब जब आप करते हो तो अष्ट छाप की जब स्थापना की बात होती है तो ये कहा जाता है कि 1565 में इसकी स्थापना हुई थी। जो शुरुआत होती है इनके कवियों को लेकर के, जिनमें आठ कवियों का जो है सम, सम्मेलन देखने को मिलता है। कुंभन दास जी का सम्मेलन 1448 से 1582 तक, उसके बाद सूरदास जी का नाम आता है यहाँ पर 1448 से लेकर के 1580 तक, कृष्णदास जी का चौदह सौ पंचानवे से लेकर के पंद्रह सौ पचहत्तर तक देखने को मिलेगा। परमानंद दास जी भी हैं इसी में, इसी में गोविंद दास हैं, छीत स्वामी हैं, नंद दास जी हैं। नंद दास जी का जो समय है वो 1533 से लेकर के 1583 तक, और उसके बाद नाम आता है चतुर्भुज दास जी का 1530 ईस्वी में वो आपको देखने को मिलेंगे। इस पूरे जो आठ कवियों के नाम मैंने आपको बताए हैं इनमें से नाभा दास का नाम जो है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो ये आपके इनमें से अलग हो जाते हैं। आगे चलते हैं। जो वाणी द्वारा व्यक्त न किया जा सके उसके लिए एक शब्द क्या होगा? अनिर्वचनीय, रहस्य स्वानुभूति करके और आत्म साक्षात्कार करके लिखा हुआ है। बिल्कुल सही है। 32 की जब आप बात करोगे, निर्वचनीय मतलब होता है, वचनीय मतलब वचन के द्वारा जिसे कहा जा सके, जो वचन या शब्दों के द्वारा बोला जा सके। अनिर्वचनीय मतलब शब्दों के द्वारा जो बोला ना जा सके या वाणी के द्वारा जिसे व्यक्त ना किया जा सके। आगे है आचरण की सभ्यता। पूछा है आचरण की सभ्यता किसका निबंध है? महावीर प्रसाद द्विवेदी का, सरदार पूर्ण सिंह का है, रामचंद्र शुक्ल जी का है या पद्म पद्मा सिंह का है। यहाँ पर आचरण की सभ्यता आपने अपना आंसर दे दिया होगा। यहाँ पर जो आंसर आएगा वो है सरदार पूर्ण सिंह। काउंट करते जाइएगा, लास्ट में कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा कि कितने आप सही करते हो हिंदी के इस पूरे ड्यूरेशन में जितने क्वेश्चन हम करवाते हैं। भूषण किस काल के कवि हैं? अगर हम भूषण को लेकर के बात करें यहाँ पर तो इनका जो इनकी जो समयावधि है वो 1613 से लेकर के कब से 1613 से लेकर के 1705 तक, जी हाँ, ये भूषण जी का जो है वो जीवन काल देखने को मिलता है। आपको मैं बता दूं, रीति काल के तीन प्रमुख हिंदी कवियों में से एक हैं। जो दो अन्य कवि हैं उनमें नाम आता है केशव दास का और बिहारी जी का। ये आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है।
ठीक है जी, तो जो भूषण जी हैं वो किसके आ जाएंगे आपके रीति काल में एक कवि के रूप में आपको देखने को मिलेंगे। बात आती है भूषण की उपाधि किसने दी। यहाँ पर भूषण की उपाधि उन्हें चित्रकूट के राजा रुद्र शाह करके थे। क्या नाम है? रुद्र शाह लिखिएगा, शाह नहीं लिखा है, रुद्र शाह के पुत्र हृदय राम ने दी थी। किसने? हृदय राम करके थे, इन्होंने जो है इन्हें भूषण की उपाधि दी थी, तो ये भी आप यहाँ से याद रखिएगा। आगे कहते हैं कि उत्साह किस रस का स्थायी भाव है। जब आप उत्साह की बात करते हो, रसों की बात करते हो, यहाँ पर तो करुण लिखा है, वीर है, हास्य है, श्रृंगार है। आपने अपना आंसर कर दिया होगा उत्साह को लेकर के। जो रस है उसका जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है आनंद। कहने का मतलब यह है कि जब हम कविता या काव्य में जो भी आनंद आता है, जो भी आनंद आता है, जो भी आनंद हम ले रहे होते हैं, वही आपका काव्य का रस कहलाता है। ठीक है, आप ये भी कह सकते हो कि जब हम कोई सुनने वाला काव्य या काव्य, कविता या काव्य का पठन कर रहे होते हैं या सुन रहे होते हैं, तो ऐसे में जो अलौकिक आनंद की प्राप्ति होती है उसे ही हम काव्य में रस कह देते हैं। और रस का चूंकि मैंने आपको बता दिया कि जो रस का आ, आपका शाब्दिक अर्थ है वो होता है आनंद। बात ही आती है उत्साह, पहली चीज़ तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर है वो आपका वीर आएगा। रस के कितने प्रकार हैं, तो रस के नौ प्रकार होते हैं, आप उनको भी फटाफट जान लीजिए। रस का प्रकार और उनके स्थायी भाव क्या क्या बोला मैंने, एक तो रस कौन कौन से हैं और उनका स्थायी भाव क्या क्या है वो भी आप यहाँ से जान लीजिए, नोट ज़रूर कर लीजिएगा। जैसे श्रृंगार रस का जो स्थायी भाव होता है वो क्या होता है, रति होता है। ठीक है, मैंने कहा हास्य रस का हास होता है। ऐसे ही जब आप करुण रस की बात करते हो तो करुण रस का जो स्थायी भाव होता है वो शोक होता है। ठीक है, उसके बाद रौद्र रस में जो आता है उसका स्थायी भाव क्रोध होगा। वीर रस का जो है वो उत्साह होता है। भयानक का जो है वो भय होता है। बीभत्स रस, अगर मैं बीभत्स रस की बात करूं तो बीभत्स रस का होता है जुगुप्सा या घृणा। घृणा लिख देते हो, जुगुप्सा, ठीक है, जुगुप्सा या घृणा हो गया। अद्भुत का आश्चर्य होता है और शांत रस का जो आपका स्थायी भाव है वो निर्वेद होता है। आपको मैं बता दूं इसके अलावा वात्सल्य रस को दसवां और भक्ति रस को ग्यारहवां रस भी माना गया है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। आप समझ रहे हैं। तो यहाँ पर नौ आपके मुख्य हैं, वात्सल्य रस और जो भक्ति रस है उसको दसवां और ग्यारहवें नंबर का भी माना गया है। उम्मीद आशा है कि आप बहुत अच्छे तरीके से अपनी चीज़ों को लिखते चल रहे होंगे। कवितावली के रचनाकार का नाम पूछा है, सूरदास, जायसी, घनानंद या तुलसीदास। जी हाँ, आपको पता है तो आपने फट से आंसर किया। जी हाँ, महाकवि तुलसीदास की का नाम आता है। विनय पत्रिका की भाषा कौन सी है? अगर आप विनय पत्रिका बात करते हो लेकर के, तो विनय पत्रिका की जो भाषा थी वो ब्रज भाषा थी। आपका करेक्ट आंसर यहाँ से सी आएगा। एक और सवाल पर चलते हैं।
यहाँ पर आपसे भी एक क्वेश्चन है, कितना कुछ आपने सही किया वो तो आप ज़रूर बताइएगा। विनय पत्रिका जो है वो रचना किसकी है? जी हाँ, किस कवि के द्वारा विनय पत्रिका जो रचना है वो लिखी गई है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। टा वर्ग में किस प्रकार के व्यंजन आते हैं? टा वर्ग में किस प्रकार के व्यंजन हैं? तो कंठ है आपका, क ख ग घ, तालव्य है जब आप बात करते हो, मूर्धन्य है या दंत्य है। आपको मैं बता दूं, टा ठा डा ढ ड़ा, जब आप टा वर्ग के पांच वर्णों की बात करते हो तो ये जो 38 है वो आपका मूर्धन्य या मूर्धा में आपको देखने को मिलेगा। आपका करेक्ट आंसर जो है वो सी आएगा। एक और क्वेश्चन है, अंधेर नगरी के लेखक कौन है? हरे कृष्ण प्रेमी प्रताप नारायण मिश्र जी हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र या राम कुमार वर्मा जी। अंधेर नगरी चौपट राजा है, अंधेर नगरी अनबूझ राजा, टके शेर भाजी टके शेर खाजा, आपने ज़रूर पढ़ा होगा। तो 39 में जो आपका आंसर आएगा वो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का है। एक और सवाल की तरफ चलते हैं। लिखा है आदिकाल में पहेलियाँ लिखने वाले कवि कौन थे? जो पहेलियाँ लिखते थे आदिकाल में, जगनिक, खुसरो, सरहपा या गोरखनाथ करके लिखा हुआ है। तो जब आदिकाल में आप पहेलियों को लिखने की बात करते हो तो उनमें नाम जो है वो आता है अमीर खुसरो जी का। ध्यान रखिएगा, पहेलियाँ लिखने वाले कवि में अमीर खुसरो जी का नाम देखने को मिलता है। आगे है, पेड़ से बंदर कूदा, इस वाक्य में कौन सा कारक आपको देखने को मिलेगा? अपादान है, कर्म है, संप्रदान है या करण है? कई बार मैंने बच्चों को पढ़ाया भी है कि कर्ता ने और कर्म को करण रीति से जान, संप्रदान को के लिए अपादान से मान। तो आप देखोगे पेड़ से, यहाँ पर कहीं ना कहीं पेड़ से जो बंदर कूद रहा है तो बंदर पेड़ से अलग हो रहा है। आप समझ रहे हो कि नहीं? तो 41 की आप जब जब बात करोगे तो अपादान कारक, कर्ता ने और कर्म को करण रीति से, तो करण जो है वो अलग से जो होता है वो अलग है, जबकि जब आप अपादान की बात करते हो तो से अलग या पृथक होने के अर्थ में अपादान में आपको देखने को मिलेगा। चूंकि पेड़ से बंदर कूदा, बंदर पेड़ से अलग हो रहा, ठीक है जी, जैसे पेड़ से पत्ते गिरते हैं बिल्कुल वैसा ही, ठीक है। तो यहाँ पर अपादान कारक आपको जो है वो देखने को मिलेगा। आगे चलते हैं, इसमें श्रृंगार रस का स्थायी भाव हास होगा, रति होगा, क्रोध है या उत्साह है। अभी अभी मैं आपको सारा रस बता के आया हूँ। तो श्रृंगार रस का जो स्थायी भाव है अगर आप लिखे हो, आप तुरंत यहाँ पर लगाओगे कि श्रृंगार रस का जो स्थायी भाव होता है वो होता है रति। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द, तद्भव मतलब आपके हिंदी के शब्द की बात की गई है, तत्सम जो है वो संस्कृत के शब्द होते हैं। भ्रमर दिया है, भौरा, अग्नि है, मस्तक या मछली। 43 आपको अगर मैं बात करूं यहाँ पर मस्तक का मतलब माथा होता है, भ्रमर का मतलब भौरा, अग्नि का मतलब आग होता है। मतलब ये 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 तीनों किस में लिखे हैं? तत्सम में लिखे हुए हैं। किस में है? तत्सम। जबकि ये किस में है आपका? तद्भव में होगा। तो आपका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। मुझे लगता है कि आप फटाफट आंसर कर रहे होंगे इन सारे क्वेश्चंस का। आगे चलते हैं। चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं?
प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं। इन्होंने क्या किया है आपको इवन पता है, शिक्षक भर्ती का जो आपका सिलेबस है हिंदी का, उसमें लिख दिया है हिंदी व्याकरण। अब हिंदी व्याकरण में रस, छंद, अलंकार, आपका संधि, समास सब कुछ शामिल होता है। आप समझ रहे हो कि नहीं? जबकि आप यूपी टेट सीटेट में देखोगे तो छंद और इसके क्वेश्चंस, अलंकार कम ही मिलेंगे। तो यहाँ पर है चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं। 44 का जो आपका आंसर आएगा 16 मात्राएं आपको देखने को मिलेंगी। 44 का जो आपका आंसर है वो बी हो जाएगा। तेरी बर्छी ने बरछीने हैं खलन के, इसमें अलंकार आपसे पूछा है। तेरी बर्छी ने बरछीने हैं खलन के, कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय, और या पाए बौराए जग वा खाए बौराए। आप समझ रहे हो? कुछ इसी तरीके से आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, एक शब्द उसके अलग अलग अर्थ होना। तो बर्छी ने बरछीने हैं, बर मतलब कहीं ना कहीं जो एक, जब आप किसी भी लेडी के हस्बैंड को लेकर के बात करते हो तो उसका एक वर जो होता है, और बर्छी मतलब वो तीर, वो जो आपका एक, जब आप कटार को लेकर के बात करते हो वो तो है तो शब्द वही, लेकिन अर्थ जो है वो अलग अलग निकल करके आ रहा है। और ये पहचान है यमक अलंकार। हिंदी प्रदीप पत्रिका के संपादक का नाम पूछा है आपसे, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन करके बोला है, बालकृष्ण भट्ट, प्रताप नारायण मिश्र जी या भारतेंदु हरिश्चंद्र जी। 46। अगर मैं 46 नंबर क्वेश्चन की बात करूं तो हिंदी प्रदीप जो है वो बालकृष्ण भट्ट जी का है, तो 46 का आंसर आपका बी आएगा। 47 बहुत आसान क्वेश्चन आपसे इन्होंने कहा है कि सूर्योदय का, सूर्योदय शब्द का संधि विच्छेद सही क्या होगा। सूर्योदय पूछा है आपसे, ओके। यहां पर सूर्योदय, सूर्य प्लस उदय, ध्यान दीजिएगा, अ प्लस उ, सूर्य यानी कि अ प्लस उ, ये मिलकर के क्या बनाते हैं, ओ बनाते हैं। और जो ये गुण आपको देखने को मिलेगा वो आपको देखने को मिलेगा गुण संधि में। जी हाँ, तो वहाँ से सूर्योदय का सूर्य प्लस उदय जो है वो आपका संधि में देखने को मिल जाएगा। तो जो 47 है उसका करेक्ट आंसर भी आएगा। 48 में आपसे पूछा है इन्होंने कि यथाशक्ति में समास बता दीजिए क्या है। यथाशक्ति में समास क्या होगा? अव्ययीभाव, तत्पुरुष बोला है, द्विगु समास बोला है या कर्मधारय बोला है। तो नी सु आ बे प्रा प्रति हर यथा, नी सु आ बे, ये सारे जो पहचान हैं, जैसे जब भी मैं बात करूं, जैसे मैंने बोला आमरण, नी सु आ, आ आमरण, प्रत्येक एक के एक एक के प्रति, यथा रुचि, रुचि के अनुसार, यथा शीघ्र, जितना शीघ्र हो सके, है ना, निर्भय, भय रहित, भरपेट, पेट भर के, निडर, बिना डरे, अनुकूल, मन के अनुकूल, आप समझ रहे हो, यथाशक्ति, शक्ति के अनुकूल या अनुसार, ये सारे के सारे आपके अव्ययीभाव समास के उदाहरण हैं। और ये नी सु आ बे प्रा प्रति हर यथा, ये सारे पहचान भी हैं कि किसी भी शब्द के अगर स्टार्टिंग में आपको दिख रहे हैं, वहां पर अव्ययीभाव आपको समास जो है वो नजर आएगा, देखने को मिलेगा।
इनमें से कौन सा शब्द तद्भव है? मधुप, मधुकर, भ्रमर, भंवरा लिखा हुआ है। 49 कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं है, अभी अभी हम आपको बता करके आए हैं। भंवरा, जी हाँ, यह एक आपको तद्भव के रूप में देखने को मिलेगा। आगे कहते हैं कि मुदरी का तत्सम रूप, यहाँ पर मुदरी का तत्सम रूप आपसे इन्होंने पूछा है कि क्या होगा। मुद्री लिखा है, मुदरिका है, मुंदरी और मुद्रिका। बहुत ही आसान सवाल है कि मुंदरी जो उंगली में हम लोग रिंग पहनते हैं ना, उसी को बोलते हैं मुद्री, और इसका जो आपका तत्सम होगा वो मुद्रिका होता है। आगे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा निबंध हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का नहीं है? अशोक के फूल, कुटज, विचार प्रवाह या फिर वृत्त और विकास। निबंध हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का नहीं 51 में। बिल्कुल, तो वृत्त और विकास जो है वो इनका नहीं है। बाकी अशोक के फूल, कुटज और विचार प्रवाह जो है वो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के निबंधों में आपको देखने को मिलेंगे। फिलहाल के लिए आप इन्हीं सवालों पर जो मैंने 11 क्वेश्चन आपको मैंने करवाए हैं यहाँ पर, तीस और बीस नहीं, ग्यारह नहीं, मैंने आपसे बीस इक्कीस सवाल करवाए हैं लगभग। इनमें से आपका जो ये इकतीस से लेकर के, जी हाँ, थर्टी वन से लेकर के यहाँ तक में आपके हुए इक्कीस सवाल। इन इक्कीस सवालों में से कम से कम आपका अट्ठारह क्वेश्चन जो है वो सही होना चाहिए। कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा। हम एक और वीडियो को लेकर के जल्द ही आपसे मिलेंगे। लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों सहपाठियों के साथ में इस वीडियो को। Thanks for watching.